Blogger website monetization requirements. अगर Blogger Website आपने बनाए हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये मेरा एक फ्रेश Blogger Website है। और अगर मैं आपको बताऊं इसके ऊपर, जैसे कि ये एक साइट है, इसके अगर अर्निंग सेक्शन पे हम जाते हैं तो आप लोग ये जो अर्निंग वाला सेक्शन देख सकते हैं, यहीं से आप अपने blog को Monetization यानी मोनेटाइज कर सकते हैं। मोनेटाइज का मतलब ये है बेसिकली आपके साइट के ऊपर ऐड चलेंगे, ये बेसिक चीज़ है, सबको पता है। लेकिन भाई Monetization इनेबल करने के लिए क्या क्या चीज़ हमारे साइट के ऊपर होना चाहिए और भाई साहब Google AdSense क्या कहते हैं Monetization पे अप्लाई करने के लिए। जैसे कि Blogger Website के ऊपर यूट्यूब के जैसा नहीं है, आपको पता होगा यूट्यूब जैसे कि ये चैनल मोनेटाइज्ड है, अगर ये चैनल मोनेटाइज्ड है तो ये AdSense के द्वारा ही मोनेटाइज है। लेकिन Blogger के केस में ऐसा नहीं है, आप मोनेटाइज बहुत तरीके से कर सकते हैं। AdSense के अलावा ऐसे हजारों प्लेटफॉर्म है जो आपको मोनेटाइज करने की अपॉर्चुनिटी देते हैं, लेकिन AdSense के ऊपर लोग इसलिए सबसे ज्यादा आने की कोशिश करते हैं। AdSense ना आपको ऐड जब कोई आपके साइट के ऊपर विजिट करेगा, जैसे कि मैं अपने साइट के ऊपर जा रहा हूं तो यहाँ पे जितने भी ऐड, ये ऐड आ रहा है ना, इस ऐड को देखने का पैसा देता है। ऐसे सामने आया इसका ही पैसा AdSense देगा। लेकिन दूसरा प्लेटफॉर्म क्या होते हैं, अगर कोई इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ही पैसा देगा, यही बस डिफरेंट है। चलो ये सब बातें बाद में करेंगे, लेकिन गाइस रिक्वायरमेंट्स क्या है वो हमें देखना है। इसके लिए सिंपली हम लोग आ चुके हैं AdSense के फॉर्म के ऊपर। यहाँ पे एलिजिबिलिटी Requirements फॉर AdSense आपके सामने दिखने के लिए मिल रहा है। अब एक एक करके मैं आपको पूरी तरीके से समझा देता हूँ, सारे चीज एज it is आपको नजर आ जाएंगे, सारे चीज सही पता चल जाएंगे। मैं अपनी मनगढ़ंत कोई कहानी नहीं बताऊंगा। यहाँ पे AdSense आपको बताता है to participate in the AdSense program you need meet our eligibility requirements. Here are some things to check before you sign up for an AdSense account. अब उसके बाद AdSense यहाँ पे बताते हैं do you have your own unique and interesting content. यही बात सबसे ज्यादा लोग समझ नहीं पाते हैं और यही सबसे बड़ी और कह दो सबसे मतलब सबसे बड़ी और सबसे पहली गलती है लोगों का। AdSense सबसे पहले पूछते हैं क्या आपके पास कोई यूनिक कंटेंट है या फिर इंटरेस्टिंग कंटेंट्स है, और साथ ही साथ ये चीज आप लोग नहीं देखते हैं ओन। अब देखो भाई, हम क्या करते हैं, कोई भी टॉपिक उठा लेते हैं, उस टॉपिक के ऊपर डालना, कंटेंट लिखना शुरू कर देते हैं, लेकिन हमें वो पता नहीं होते हैं आखिरकार वो कंटेंट यूनिक है या फिर नहीं। अब ये जो यूनिक शब्द यहाँ पे यूज हो रहा है, इस यूनिक शब्द का मतलब क्या है? यूनिक का मतलब ये है कि हजारों लोग Google के ऊपर जो पोस्ट इंडेक्स कर रखे हैं, Google के ऊपर जो भी पोस्ट लिख रखे हैं, जैसे कि टॉप फाइव अर्निंग ऐप फॉर स्टूडेंट्स, ऐसा मैंने सर्च किया, यहाँ पे बहुत सारा साइट आ रहा है। तो ये जो लोग लिख रखे हैं इससे मिलता जुलता तो नहीं है, मतलब उनका हूबहू तो नहीं है, आप कुछ इनसे बेहतर दे सकते हैं। तो ये आप कैसे ढूंढेंगे भाई? यहाँ पे रिजल्ट तो हजारों आएंगे, सौ सौ रिजल्ट आएंगे, लेकिन आपको वो ढूंढने के लिए मतलब दिमाग चाट जाएगा, कौन क्या क्या लिख रखे हैं वो दिमाग में रखना। तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है टॉप थ्री पोस्ट आप लोग ओपन करो, टॉप थ्री पोस्ट ओपन करके देखो वो लोग किस तरीके से डिस्क्राइब किए हैं। अब टॉप थ्री पोस्ट इसलिए मैंने बोला कि टॉप थ्री इसीलिए Google सबसे ऊपर उनको दिखा रहा है कि उनके कंटेंट के ऊपर दम है तो आप उनसे बीट करो, उनसे बेहतर बनाओ, तो इससे आपका कंटेंट जो है यूनिक बन जाएंगे। कोई भी टॉपिक उठा लो जो आसान लगे आपको, जो आता है वैसे टॉपिक उठा लो। उसके बाद इंटरेस्टिंग का मतलब क्या है? इंटरेस्टिंग का मतलब ये नहीं है कि आप जो कंटेंट लिख रहे हैं लिखने के टाइम आपको मजा आ रहा है या फिर AdSense का टीम जब देखेंगे उसको इंटरेस्टेड लगे, ऐसा बात नहीं है। इंटरेस्टिंग का मतलब ये है जब ये पेज हम पढ़ रहे हैं तो ये पढ़ने पर मुझे मजा आ रहा हो, ये दिखने पर मुझे मजा आ रहा हो। ऐसा बात नहीं है कि यहाँ पर फोटो है वहां पर फोटो है तो मुझे इरिटेट फील हो रहा है, पेज के ऊपर रुकने का मन ही नहीं कर रहा है, वो इंटरेस्टिंग नहीं होते हैं। एंगेजिंग कंटेंट और इंटरेस्टिंग कंटेंट सेम बात है गाइस। यहाँ पे आप इंटरेस्टिंग कंटेंट लिखो, इसका मतलब ये है आप जिसके लिए कंटेंट बना रहे हैं, लाइक आप बता रहे हैं गूगल पे के ऊपर से हम पेमेंट कैसे करें, तो वहां पे आप गूगल पे का पूरा हिस्ट्री निकाल रहे हो, तो उसके पर लोगों का कोई सॉल्व नहीं होगा। भाई आ जाओ, एक्चुअल सॉल्यूशन दे दो, इससे ही लोग आपके साइट के ऊपर पढ़ने पर इंटरेस्ट दिखाएंगे। बेकार में वो गूगल पे के बारे में जान के क्या करेंगे, वो आप लास्ट में डाल सकते हैं पोस्ट के नीचे, लेकिन ऊपर ही ऊपर आप इंटरेस्टिंग जो कंटेंट है, मतलब आपके जो सॉल्यूशन है वो जल्दी देने की कोशिश करो। लोगों को आप जितना घुमाओगे आपके जो कंटेंट है वो इंटरेस्टिंग नहीं रहेंगे। उसके बाद AdSense आपको कहते हैं does your content comply with the AdSense program policies. अब ये प्रोग्राम पॉलिसीज भाई क्या है, यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे यहाँ पे देखेंगे AdSense का प्रोग्राम पॉलिसीज क्या है। बेसिकली यहाँ पे जो है इनवैलिड क्लिक एंड इंप्रेशन, ये जो है आप अपने ऐड जब आपके मोनेटाइज हो जाएंगे उस टाइम पे आप अपने ऐड को देख नहीं सकते हैं और अपने ऐड को जो है आप क्लिक नहीं कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पे वो ऐड के बारे में है और सबसे मैटर करते हैं ये एक चीज, ट्रैफिक सोर्स। तो ट्रैफिक सोर्स बहुत ज्यादा मैटर करते हैं। आप अगर यूट्यूब से डायरेक्टली अपने साइट के ऊपर ट्रैफिक दे रहे हैं या फिर कोई आपके साइट को सर्च कर रहा है, जैसे कि हम क्या करते हैं अपने साइट को आपको दिखा देते हैं, इस साइट के ऊपर हम काम कर रहे हैं और आप जाके ना ऐसे सर्च कर लेते हैं, जैसे कि full to APK dot site, ये वाला जो साइट है ना आप लोग जाके सर्च कर लेते हैं, इसके ऊपर विजिट करते हैं, तो ये एक जो है आपके ट्रैफिक सोर्स खराब करते हैं। ट्रैफिक सोर्स गूगल हमेशा मानते हैं कि कोई कीवर्ड को सर्च करे तो आपके पोस्ट जो है वो रैंक हो, उसके बाद ट्रैफिक आए। तो ये सबसे बेहतर तरीका है, लिंकिंग करके यहाँ पे जाओ, वो सोशल मीडिया पे जाओ, लिंक करो, हाँ आपके ट्रैफिक मिल जाएंगे लेकिन वो कोई काम का नहीं रहेगा। एड बिहेवियर, एड प्लेसमेंट, ये आपको AdSense अप्रूवल के बाद आपको ये नजर रखना है। साइट बिहेवियर, साइट बिहेवियर के अंदर बहुत सारा चीज आते हैं। आप अपने साइट के ऊपर कुछ ऐसे चीज नहीं डाल सकते हैं जो चीज परमिशन नहीं है लोगों को देने का, वो एक कंपनी के कोई आ, कोई सॉफ्टवेयर, मूवीज, गेम्स हो सकते हैं, तो वो आप खुद बांट रहे होते हैं फ्री में। ऐसे चीज बिल्कुल नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ आप कोई भी आ, उल्टे सीधे मालवेयर, वायरस वगैरह ये सारे चीज प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ एक चीज आप लोगों को ध्यान रखना जरूरी है, आप अगर पॉपअप ओपन हो जाते हैं, कहीं पर भी क्लिक करते हैं ऑटोमेटिकली पॉपअप आ जाते हैं अपने साइट के ऊपर, ज्यादा ज्यादा पॉपअप आ रहे हैं, तो ऐसे चीज आपको नहीं करना है। साथ ही साथ आप जितना ज्यादा रिडायरेक्ट करोगे उतना ही AdSense यहाँ पे आपके साइट बिहेवियर का जो आपके पॉइंट है उसको कम करेंगे। जितना कम हो सकते हैं लोगों को दूसरे साइट पे भेजने की कोशिश मत करो। और यहाँ पर ये सारी चीज जैसे कि मैंने आपको बताया लिंकिंग वगैरह, जो लिंक आप देते हैं वो लिंक काम नहीं करते हैं, लिंक अवेलेबल नहीं होते हैं। अगर आप लाइक आपने साइट बनाया एकदम फ्रेश और उस साइट के ऊपर एक लिंक मतलब एक बटन क्रिएट किया जिसके ऊपर आपने लिंकिंग किया दूसरे एक साइट का, जहां से आप उल्टे सीधे हरकत कर रहे होते हैं, तो ऐसे चीज भी आप नहीं कर सकते हैं, AdSense इसको भी पकड़ लेते हैं। तो ये सारे चीज को आपको फॉलो करना है, बेसिक चीज है, इतना ही आपको फॉलो करना है। उसके बाद आते हैं भाई आप 18 इयर्स ओल्ड का आपको कम से कम होना चाहिए, उसके बाद आप साइन अप कर सकते हैं AdSense के लिए। और मेरा राय मानोगे, मैंने अपने एक्सपीरियंस से जितना भी सीखा है, जितना देखे हैं, वो ये चीज ये है भाई कि आपको ना AdSense को अप्रूवल लेने के लिए, लेने के लिए ध्यान से सुन लीजिए, जितना ही आपके कंटेंट होगा, कंटेंट तो ओरिजिनल होना ही होना है, ये किसी भी हाल पे होना है। और दूसरी चीज आपके साइट के ऊपर ट्रैफिक आना चाहिए। अगर आपके साइट के ऊपर ट्रैफिक नहीं रहेंगे ना तो AdSense आपको अप्रूवल नहीं देगा। और कम से कम आपको हर दिन पोस्ट करते रहना है, एकदम आपको एंगेज ही रहना है आपके साइट के साथ। भाई AdSense चाहते हैं कि भाई वो अपने ऐड चलाए कुछ ऐसे साइट के ऊपर जहां पे वो एक्टिव है, वो बेकार में अपने ऐड को क्यों वेस्ट करेंगे ऐसे साइट के ऊपर जहां पे 200-300 ट्रैफिक आते हैं। तो ट्रैफिक के ऊपर सबसे ज्यादा ध्यान देना है और कोशिश करना है ये ऑर्गेनिक ट्रैफिक कैसे मिले। भाई ऑर्गेनिक ट्रैफिक कैसे लेकर आप आओगे, कैसे पोस्ट लिखोगे, इन सारे चीजों के ऊपर हमने डिटेल में आपके लिए वीडियो बना रखे हैं, आप लोग वैसे भी ये सारे चीज चेकआउट कर सकते हैं, आपको कोई भी डाउट नहीं रहेंगे। देखिए मैंने आपको आज बता दिया Blogger के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, ये सारे चीज फॉलो करके आप आसानी से AdSense का अप्रूवल ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएंगे। और हाँ, बोनस में एक टिप्स मैं आपको दूंगा, 50 से ज्यादा पोस्ट लिखना फिलहाल के टाइम पे, पहले की बात छोड़ो भाई, 2023 की बात छोड़ो, 2023 को दिमाग से निकाल दो, 2024 आ गए हैं, जो 24 खत्म हो रहा है और 25 के बाद ना आप लोग, आ, मैं आपको बता देता हूँ, आप 50 से ज्यादा पोस्ट लिखने के बाद ही AdSense का अप्रूवल लेने के लिए जाना, उसके पहले मत जाना। ये जो चैनल है ना PC Grabber, इसका प्लेलिस्ट अगर आप चेक करोगे सचमुच आपके नजरिया को बदल सकते हैं, आपके जिंदगी बदल सकते हैं। क्योंकि मैंने ना यहाँ पे मेरा 8-9 साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग से जितना भी सीखे हैं एज it is share करता हूँ, कोई चीज आपसे छुपाता नहीं हूँ। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इन फ्यूचर ऐसी कंटेंट मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ। और हाँ, PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, mail address, bank details, phone number कुछ नहीं पूछते हैं, तो ऐसी चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे या फिर ईमेल पे मत डाला कीजिए।